Hello everyone, I am Pramod Kumar Yadav and in this video I will discuss about the Drosophila development part two. इसका जो पार्ट वन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में, आप वहां से देख लीजिएगा, जिसमें हम एंटीरियर पोस्टीरियर पोलैरिटी और डॉर्सल वेंट्रल पोलैरिटी के बारे में जो है हम ऑलरेडी बता चुके हैं। तो आज का जो इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस डिस्कस करेंगे यहाँ, वो मेनली है segmentation and anterior posterior body plan, और इसमें जो है और सेगमेंटेशन जीन के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो इस सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में आपको जानना तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। यहाँ से भी देखिए ये सब फंक्शनल पार्ट है Drosophila का। यहाँ जो ऑलरेडी हर एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो पूछे जा रहे हैं, हमेशा हर एग्जाम में पूछा जाता है Drosophila क्वेश्चन। तो चलिए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए हम आपको बताए थे जो शुरू में एग, जैसे Drosophila के एग में हम एंटीरियर पोस्टीरियर पोलैरिटी के बारे में आपको बता चुके हैं। देखिए ये क्या Drosophila के एग है। यहाँ आप देखिए माइक्रोपाइल, जो माइक्रोपाइल के बारे में भी आपको बता चुके हैं। माइक्रोपाइल दो माइक्रोपाइल जो था इसका दो फंक्शन था, एक है स्पर्म एंट्री पॉइंट था, एक क्या था स्पर्म एंट्री पॉइंट, यहाँ से जो है स्पर्म की एंट्री होती है। और इसके बाद यह पालीस्पर्मी के केस को जो है वो अपने कंट्रोल करता है, मतलब Drosophila के एग में पालीस्पर्मी केस को जो है रोकता है। और एंटीरियर पोर्शन जो होता है, एंटीरियर पोर्शन में बताया आपको bicoid और hunchback, दो प्रोटीन बताए थे, bicoid और hunchback का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है, और जो पोस्टीरियर साइड है वहाँ जो है nanos और caudal का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है। देखिए अब क्या होता है, यह जो केस है यहाँ देखिए स्टार्टिंग में देखिए ये जो bicoid मैसेंजर आर एन ए है, bicoid messenger R N A in cytoplasm, यहाँ जो है इंटीरियर साइड में bicoid messenger R N A present है और पोस्टीरियर साइड में nanos messenger R N A present है। अब देखिए अब होता क्या है, जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है, फर्टिलाइजेशन होने के बाद nuclear division to form syncytium state, क्योंकि हम आपको बताए थे यहाँ जो इनकम्प्लीट साइटोकाइनेसिस होता है, इनकम्प्लीट साइटोकाइनेसिस में उसके जो है सेल जो है कंप्लीट अलग नहीं होती, तो यहाँ जो है सारे मिले हैं। तो यहाँ क्या आपको देखने में देखिए सारे के न्यूक्लियस यहाँ प्रेजेंट है, ये न्यूक्लियस जो होता है सारे पेरिफेरी पर अरेंज हो जाते हैं, एक के पेरिफेरी साइड पर अरेंज हो जाते हैं। तो इस पर्टिकुलर जो स्टेज होता है इसको हम सिंसाइसियम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिंसाइसियम बोलते हैं। और देखिए यहाँ दो कलर होगा, देखिए एक इधर आपको क्या है ये हल्का ब्राउन कलर दिख रहा है और यहाँ जो है ब्लू कलर दिख रहा है। ये ब्राउन कलर जो है ये आपको bicoid प्रोटीन के कंसंट्रेशन को जो है शो कर रहा है। किसको शो कर रहा है? bicoid प्रोटीन के कंसंट्रेशन को। और ये जो ब्लू कलर इधर nanos प्रोटीन के कंसंट्रेशन को शो कर रहा है। अब देखिए अब इसके बाद तो यहाँ तक हम आपको बता दिए थे कि anterior posterior develop polarity develop हुई, वहाँ एंटीरियर साइड में bicoid और hunchback का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है और पोस्टीरियर साइड जो होता है वहाँ nanos और caudal का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है, प्रोटीन जो ज़्यादा पाई जाती है। अब देखिए जब फर्टिलाइजेशन हुआ, इसके बाद डिवीजन हुआ, इनकम्प्लीट साइटोकाइनेसिस हुआ। इसके बाद सेलुलराइजेशन की प्रोसेस आती है। सेलुलराइजेशन मतलब अब यहाँ बात आती है आर्गन डेवलपमेंट की। तो देखिए होता क्या है, जब फर्टिलाइजेशन हो जाता तो उसके बाद Drosophila का बॉडी पार्ट देखिए आपको देखने में पता चला। देखिए यह जो हेड की तरफ होता है इसको हम बोलते हैं acorn head cap forming region. यह जो पोर्शन है, यह पोर्शन जो है Drosophila का जो है हेड को डेवलपमेंट करवाएगा। इसके बाद जो सेकेंड पोर्शन पर हम पहुँचेंगे, दूसरा जो पोर्शन है ए हेड फार्मिंग रीजन है, यहाँ क्या होगा, हेड फार्म होगा। Then इसके बाद जो थर्ड रीजन है, थर्ड रीजन होता है थोरेक्स फार्मिंग रीजन, यहाँ क्या होता है, थोरेक्स का फॉर्मेशन होगा। इसके बाद जो फोर्थ होता है, यहाँ जो आपको एब्डोमेन फार्मिंग रीजन है, इससे जो एब्डोमेन बन के आएगा। इसके बाद जो है टेल्सन, टेल रीजन है, यहाँ से आपको जो टेल बन के आता है और लास्ट में आपको पोल सेल्स, पोल सेल्स या जर्मलाइन सेल्स आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ देखिए इतना समझिए। अब देखिए अब आगे इसमें क्या होता है, अब हम आगे बात करेंगे मैटरनल जीन इफेक्ट की। अब सारे जीन का जो है हम एक एक करके फंक्शन देखेंगे। देखिए मैटरनल जीन इफेक्ट का मतलब क्या होता है समझिए। देखिए हम आपको क्या बताए थे, ड्यूरिंग जब ऊजेनेसिस का प्रोसेस हुआ था तो उसमें क्या था, nurse cell responsible for providing the protein to oocyte. हम आपको वहाँ बताए थे कि जब वहाँ देखिए जब जो फिफ्टीन प्लस वन सेल का हम स्टेज बताए थे, जब कुछ ऐसा हम आपको बताए थे, जो नर्स सेल थी, जो पर्टिकुलर नर्स सेल थी, ये नर्स सेल क्या की थी, फिफ्टीन नर्स सेल थी। इन्होंने क्या किया था, जो oocytes बना थे यहाँ oocytes था उसको क्या प्रोवाइड करवाई थी ये सब, उसको जो है प्रोटीन प्रोवाइड करवाई थी, प्रोवाइडिंग प्रोटीन टू oocyte. और वो प्रोटीन थी कौन कौन समझिए, वह जो प्रोटीन थी वो bicoid थी, bicoid, hunchback, nanos, caudal. समझिए चार मेजर प्रोटीन था जो नर्स सेल के द्वारा oocytes को जो है वो प्रोवाइड करवाया गया था, दिया गया था। एलांग विथ इसके अलावा दो माइनर प्रोटीन और होती हैं, एक होता है एक्रान, एक होता है टेल्सन। समझिए यदि एग्जाम में कभी ये पूछा जाए कि bicoid, hunchback, nanos, caudal, eccrine, telson ये सब प्रोटीन का ओरिजिन क्या है, तो इनका प्रोटीन का ओरिजिन देखिए ये जो है नर्स सेल से मिलता है। इनका प्रोटीन का ओरिजिन जो है वो नर्स सेल है। तो नर्स सेल से जो होता है ये oocytes को जो है वो ट्रांसफ़र होते हैं, डिलीवर होते हैं। अब देखिए इसके अलावा ये तो चार मेजर हो गया, दो माइनर हो गया। अब इसके अलावा कुछ और प्रोटीन है जो नर्स सेल जो है सिक्रीट करती है, वो कौन सा है, एक प्रोटीन होती है Exuperantia. अब समझिए एक Exuperantia होता है। अब Exuperantia का रोल क्या होता है समझिए, इसका जो रोल होता है location of bicoid at the anterior side. देखिए जो फिगर में देखिए देखिए हम क्या बताएं, पहले रिटेन देखिए, Exuperantia प्रोटीन नर्व सेल से प्रोवाइड किया जाए, इसका रोल क्या है, bicoid को इंटीरियर साइड जो है इसका लोकेशन को बना के रखना। और एक प्रोटीन और जिसे हम swallow प्रोटीन बोलते हैं, support the role of Exuperantia, वो Exuperantia के रोल को सपोर्ट करता है। अब फिगर पाई देखिए यह क्या है, पूरा वो साइड है। देखिए यह जो रीजन इंटीरियर साइड है, यह जो है पोस्टीरियर साइड है। देखिए अब यहाँ होता क्या है, इंटीरियर साइड में जो हम आपको बताएं bicoid और hunchback, यह प्रोटीन जो दोनों होती हैं bicoid hunchback, यह प्रोटीन इंटीरियर साइड क्यों रहती हैं, इनके लिए कुछ तो रिस्पांसिबल होगा, कोई फैक्टर होगा या कोई जीन होगा जो इनको जो रेगुलेट करता है कि इनका पर्टिकुलर पोजीशन जो इंटीरियर साइड ही बना रहे, कुछ तो ऐसा होगा। समझिए bicoid और hunchback का कंसंट्रेशन इंटीरियर साइड ही हाई रहे, इनके लिए रिस्पांसिबल होता है प्रोटीन Exuperantia. क्या होता है, Exuperantia. यही Exuperantia प्रोटीन जो है इन इनको कंट्रोल करता है कि इनका जो पर्टिकुलर लोकेशन जो है वो इंटीरियर साइड बना रहे। अब एक और प्रोटीन होती है swallow. swallow क्या करता है, यह Exuperantia के रोल को सपोर्ट करता है, मतलब एक तरह से हेल्प करता है। swallow प्रोटीन Exuperantia को हेल्प करता है कि Exuperantia जो hunchback और bicoid के कंसंट्रेशन को इंटीरियर साइड जो है मेंटेन करके रखे। देखिए ये तो बात हुई इंटीरियर साइड की। अब सेम कंडीशन देखिए पोस्टीरियर साइड के साथ होता है। यहाँ क्या होता है, पोस्टीरियर साइड में जो nanos और caudal जो दो प्रोटीन पाई जाती हैं, इनके पर्टिकुलर इनका जो लोकेशन पोस्टीरियर साइड ही बना रहे, इनके लिए दो प्रोटीन रिस्पांसिबल होती है। वो कौन सी होती है, oscar और tudor. तो oscar जो मेन प्रोटीन oscar रिस्पांसिबल होता है कि इनका लोकेशन जो पोस्टीरियर साइड बना रहे, और जैसे swallow Exuperantia को हेल्पिंग रोल प्ले कर रहा था, उसी तरह tudor प्रोटीन है। ये tudor क्या करता है, oscar के रोल को जो है वो सपोर्ट करता है, oscar के रोल को सपोर्ट करता है। oscar प्रोटीन जो है पोस्टीरियर साइड के प्रोटीन को nanos और caudal को जो पोस्टीरियर साइड में वो मेंटेन करके रखे, उनका लोकेशन को वहाँ मेंटेन करके रखे। तो यही प्रोसेस है यहाँ। अब देखिए यदि एग्जाम में ऐसा कुछ आता है तो ध्यान में रखिए कि जो bicoid और hunchback प्रोटीन होती है इंटीरियर साइड कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है और उनको वहाँ लोकेशन जो है वहाँ स्टेब्लिश रहे, इसके लिए दो और प्रोटीन रिस्पांसिबल होती हैं, Exuperantia और swallow. और इसी तरह पोस्टीरियर साइड में जो होता है oscar और tudor प्रोटीन होती है जो nanos और caudal के कंसंट्रेशन को पोस्टीरियर साइड जो है मेंटेन करके रखती हैं। देखिए वही बात जो रिटर्न स्टेटमेंट में लिखा गया जो oscar प्रोटीन था, समझिए देखिए जो oscar प्रोटीन था, oscar प्रोटीन क्या काम था, oscar प्रोटीन जो था उसी nanos और caudal को जो है वहाँ जो बना के रखता है।
nanos और caudal जो पोस्टीरियर प्रोटीन थी उनको जो है वहाँ बना के रखता है, और oscar tudor जो है इसको सपोर्ट करता है, tudor का जो है वो सपोर्टिंग रोल होता है, समझिए। अब इसके बाद देखिए यहाँ कुछ अलग फैक्टर देखिए, by Tudor however the hunchback and caudal initially uniform. जो hunchback और caudal का शुरू में कंसंट्रेशन बताए थे आपको प्रीवियस क्लास में याद होगा इसके पार्ट वन में, तो वहाँ स्टार्टिंग में क्या होता है hunchback का कंसंट्रेशन जो oocytes होता है, यदि oocytes को हम कुछ इस तरह दिखाएं एंटीरियर पोस्टीरियर इनका concentration, this is anterior and this is posterior, तो यदि हम hunchback का कंसंट्रेशन देखें तो शुरू में क्या होता है स्टार्टिंग में hunchback, suppose the dotted line shows the hunchback और regular line shows the caudal. तो स्टार्टिंग में क्या होता है hunchback और caudal का कंसंट्रेशन जो आपको जो यूनिफॉर्म दिखाई देगा। देखिए अब क्या होता है, later on because of the role of bicoid to promote hunchback anterior to posterior gradient is stabilize for bicoid and hunchback. देखिए फिर ऐसा बाद में क्या होता है कि hunchback का कंसंट्रेशन जो यूनिफॉर्मली था वो जो है इंटीरियर साइड ही स्टेब्लिश हो जाए, तो उसके लिए क्या होता है bicoid जो है मेन रोल प्ले करता है। bicoid क्या करता है वही प्रमोट करता है इसको hunchback को, कि hunchback जो है उसका पर्टिकुलर कंसंट्रेशन जो है वो इंटीरियर साइड ही बना रहे। और इसी तरह देखिए nanos जो होता है, जो nanos पोस्टीरियर साइड में जो nanos प्रोटीन होती है वो रिस्पॉन्सिबल होती है caudal का कंसंट्रेशन जो है वो पोस्टीरियर साइड बना रहे। तो यही इनका मेन फैक्टर याद रखिएगा, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। Exuperantia और swallow जो एंटीरियर साइड bicoid hunchback को जो है वो लोकेशन को स्टेब्लिश करती हैं, और जो पोस्टीरियर साइड होता है oscar और tudor रिस्पॉन्सिबल होती है। अब बात आता है कि जैसे स्टार्टिंग में क्या होता है hunchback caudal का इनिशियल कंसंट्रेशन जो यूनिफॉर्म होता है, मतलब इंटीरियर टू पोस्टीरियर जो होता है वो इक्वल होता है। अब बाद में क्या होता है कि जो इंटीरियर साइड की प्रोटीन bicoid bicoid रिस्पॉन्सिबल होती है कि हंच hunchback का कंसंट्रेशन इंटीरियर साइड बना रहे, और इसी तरह जो दूसरा प्रोटीन है nanos, nanos क्या करता है वो caudal को प्रमोट करता है, caudal का कंसंट्रेशन जो है वो पोस्टीरियर साइड बना रहे, पोस्टीरियर से जैसे इंटीरियर साइड जाते हैं वैसे इनका कंसंट्रेशन जो कम होते जाता है। देखिए वही बात यहाँ फिगर में समझिए दिया गया है। जैसे देखिए यह क्या है इंटीरियर साइड है and this is posterior side. आप इंटीरियर साइड देखिए, रेड लाइन को देखिए, bicoid का कंसंट्रेशन देखिए इनिशियल में क्या है बहुत ज़्यादा, जैसे जैसे पोस्टीरियर जा रहा है वैसे कम हो जा रहा है। इसी तरह देखिए दूसरा प्रोटीन जो पोस्टीरियर साइड है ब्लू कलर से दिखाया गया nanos, nanos क्या है पोस्टीरियर साइड में इसका कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा, जैसे जैसे इंटीरियर साइड में मूव कर रहे हैं इसका कंसंट्रेशन कम होते जा रहा है। तो जो दो और प्रोटीन है, एक hunchback और caudal, जिनका इनिशियल में कंसंट्रेशन जो यूनिफॉर्म होता है, तो यही bicoid जो होता है hunchback के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और जो होता है nanos जो होता है nanos जो होता है वो caudal के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है कि caudal जो है इनका पोस्टीरियर में कंसंट्रेशन बना रहे और hunchback का जो है इंटीरियर में बना रहे।
अब इनमें देखिए एक फैक्टर और होता है, जैसे bicoid क्या होता है, hunchback को तो प्रमोट करता है, क्या करता है, bicoid hunchback को प्रमोट करता है कि एंटीरियर साइड ज़्यादा बना रहे। बट अब आपके दिमाग में ये होगा कि आखिर जब hunchback पोस्टीरियर जा रहा था कम क्यों हो जा रहा है, इसी तरह caudal जो है वो एंटीरियर आ रहा था कम क्यों हो जा रहा है। तो यहाँ इनहिबिशन रोल भी प्ले करता है। जो bicoid जो hunchback को प्रमोट कर रहा है कि एंटीरियर साइड कंसंट्रेशन ज़्यादा रहे, वही bicoid प्रोटीन caudal प्रोटीन को इनहिबिट करता है कि वो एंटीरियर साइड जो है उसका कंसंट्रेशन एकदम कम हो या बहुत न हो वहाँ। तो इसी कारण जो है caudal प्रोटीन कंसंट्रेशन यहाँ एंटीरियर साइड कम हो। सेम रोल देखिए nanos का होता है। nanos क्या करता है, caudal को जो है प्रमोट करता है और hunchback को इनहिबिट करता है, इसीलिए hunchback का कंसंट्रेशन जब पोस्टीरियर साइड में आ रहा है तो वहाँ जो कम हो जा रहा है। तो यही जो है इसमें कुछ फैक्टर हैं। अब देखिए, अब जैसे कुछ एग्जाम्पल समझिए हम बता रहे हैं, जैसे जो क्वेश्चन के फॉर्म में समझिए। देखिए bicoid क्या करता है, bicoid का रोल समझिए। bicoid का मेन रोल क्या है समझिए। जैसे आप वैसे भी सोचेंगे तो क्या होगा, जैसे bicoid hunchback जो है इंटीरियर साइड ज़्यादा होता है। यदि आप नॉर्मल ले मैन सोचे तो जब इंटीरियर साइड में है तो इंटीरियर साइड उसका जो हेड जो डेवलप होगा, हेड थोरेक्स जो डेवलप होगा उसमें कुछ तो रोल प्ले करते ही होंगे हेड थोरेक्स में ऑब्वियसली। तो उसी तरह समझिए अब रियली क्या होता है इसका रोल समझिए। जो bicoid प्रोटीन होती है, bicoid promotes the development of head and thorax. Bicoid protein जो होता है वो हेड और थोरेक्स के डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और उसी तरह जो nanos और caudal प्रोटीन होती है पोस्टीरियर साइड की, वो डेवलप रिस्पॉन्सिबल होती है एब्डोमेन और टेल डेवलपमेंट के लिए। मतलब समझिए यदि हम इंटीरियर साइड की बात करें, जहां इंटीरियर साइड में देखिए इंटीरियर साइड में जहां bicoid का कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होगा, मतलब मैक्सिमम होगा, वहां क्या होगा, हेड का डेवलपमेंट होता है। और हम धीरे धीरे यदि पोस्टीरियर साइड मूव करें तो bicoid का कंसंट्रेशन क्या होता है, जहां मॉडरेट हो जाता है, एक मॉडरेट मतलब मीडियम लेवल हो जाता है, वहाँ थोरेक्स का डेवलपमेंट होता है। और जहाँ bicoid का कंसंट्रेशन बिल्कुल मिनिमम हो जाए या एब्सेंट हो जाए तो वहाँ आपको एब्डोमेन का डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। और nanos और caudal जो पोस्टीरियर साइड की प्रोटीन होती है उनका भी रोल यही होता है, वो एब्डोमेन और टेल डेवलपमेंट के लिए होती है। जैसे bicoid का सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन हम बताए हेड डेवलपमेंट, उसी तरह nanos का कंसंट्रेशन जो होता है जब सबसे ज़्यादा रहेगा तो वहाँ आपको जो है एब्डोमेन और टेल देखने को मिलेगा। मतलब पोस्टीरियर टू एंटीरियर ही इनका ग्रेडियंट होता है। अब देखिए, अब जैसे कुछ केस के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, समझिए कुछ केस के बारे में बता रहे हैं। देखिए समझिए, if developing Drosophila embryo is Exuperantia mutant, यदि इसका मतलब ये है कि समझिए जैसे कोई Drosophila का डेवलपमेंट एम्ब्रियो में डेवलपमेंट हो रहा है, उसमें हुआ क्या समझिए, उसमें हुआ आपको क्या, जैसे Exuperantia, जो हम Exuperantia किस लिए बताया थे समझिए, Exuperantia का रोल हम क्या बताए थे, Exuperantia क्या करता है, bicoid, जो bicoid bicoid और hunchback, बीसी मतलब bicoid, एचबी मतलब hunchback. bicoid और hunchback के कंसंट्रेशन को इंटीरियर साइड क्या कर रहा था, वो लोकलाइज करके रख रहा था। समझिए, पहले कोई प्रोटीन को म्यूटेंट कर रहा है या एब्सेंट कर रहा है तो पहले उस क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आप वहाँ अपना रफ सीट जो भी मिलता है एग्जाम में उस पर आप लिख के रखिए कि इसका नॉर्मल रोल क्या है। जब तक आप उसका नॉर्मल या नेचुरल रोल जो है उसके बारे में नहीं जानते रहेंगे तब तक क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इसलिए पहले समझिए Exuperantia का नॉर्मल रोल क्या है, bicoid और hunchback का कंसंट्रेशन जो इंटीरियर साइड जो लोकलाइज करके रख रहा था। जब Exuperantia म्यूटेंट हो जाएगा तो जब म्यूटेंट हो जाएगा तो ये अपना काम कर पाएगा, मतलब फंक्शन जो है इसका रोल प्ले कर पाएगा, नहीं कर पाएगा। तो जब रोल प्ले नहीं कर पाएगा तो ये क्या करता था, bicoid और hunchback के कंसंट्रेशन को जो है इंटीरियर साइड जो है वो लोकलाइज करके रख रहा था। जब ये म्यूटेंट हो गया तो क्या bicoid और hunchback का कंसंट्रेशन लोकलाइज रहेगा, नहीं रहेगा। अब क्या होगा, ये जो पर्टिकुलर देखिए एम्ब्रियो यहाँ जो bicoid, अब क्या होगा, bicoid का कंसंट्रेशन पोस्टीरियर साइड मूव करना शुरू कर देगा, bicoid और hunchback का, मतलब इनका जो है टुवार्ड्स पोस्टीरियर जो है साइड मूव करना स्टार्ट करें, क्योंकि Exuperantia जो लोकलाइज करता था जब वही म्यूटेंट हो गया तो वो अपना फंक्शन रोल प्ले नहीं कर पाएगा। तो उस समय क्या होगा, extended extended anterior structure towards the posterior side, मतलब यहाँ जो पर्टिकुलर हेड और थोरेक्स बनता था अब हेड थोरेक्स वो क्या करेगा, एक्सटेंड होकर चला जाएगा पोस्टीरियर साइड की तरफ, उधर थोड़ा एक्सटेंड कर जाएगा और पोस्टीरियर साइड की तरफ लेके डेवलप होगा, यही होता है। और इसी तरह देखिए सेकेंड केस समझिए, सेकेंड केस में क्या है, जैसे समझिए if the caudal is ectopically introduced at the anterior side. अब देखिए यहाँ इंट्रोड्यूस कर रहा था, सबसे पहले हम क्या बताए थे, कुछ भी पूछता है पहले उस चीज़ का जो है आप normal role play, normal role क्या होता है उसके बारे में आप जो है एग्जाम में जो है अपना पहले समझेंगे कि नॉर्मल रोल क्या होता है उसका। यहाँ क्या caudal, caudal का नॉर्मल रोल क्या होता है, हम बताते हैं nanos और caudal, nanos caudal posterior side होते हैं। अब देखिए अब कर क्या रहा है, caudal is ectopically introduced at the anterior side. देखिए कोई जैसे डेवलपिंग जो है एम्ब्रियो है, डेवलपिंग एम्ब्रियो, ये एंटीरियर साइड हो गया, ये पोस्टीरियर साइड हो गया। देखिए यहाँ जो पोस्टीरियर साइड में caudal, caudal और nanos का कंसंट्रेशन तो यहाँ ऑलरेडी है ही, अब इस caudal को एक्टोपिकली हम एंटीरियर साइड जो है इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं, हम इंजेक्ट कर दे रहे हैं। तो देखिए जब caudal पोस्टीरियर साइड अपना काम क्या करता है, एब्डोमेन और टेल्सन को लेके आता। अब जब इधर कर देंगे इंटीरियर साइड तो क्या करेगा, यहाँ भी वही अपना लेके आएगा। तो उसमें क्या होगा, results in development of unviable embryo because of improper development of anterior structure. क्योंकि इस केस में होगा क्या, caudal nanos, caudal जब इधर इंट्रोड्यूस कर देंगे caudal अपना इफेक्ट इधर दिखाने लगेगा। जब अपना इफेक्ट दिखाएगा तो यहाँ भी जो इंटीरियर साइड है यहाँ भी आपको एब्डोमेन और टेली डेवलपमेंट करवा देगा। जब दोनों साइड एब्डोमेन टेली डेवलपमेंट हो जाए तो क्या वो वायबल एम्ब्रियो रहेगा, वो नहीं रहेगा, नहीं रहेगा। उस केस में क्या होगा, वो अनवायबल एम्ब्रियो में जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा।
ये सब जो एग्जाम में पूछेगा और इसी टाइप से जो पूछे जाते हैं, तो यहाँ प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आपको एग्जाम में जो है सॉल्व करने में आसानी होगी। अब देखिए, अब जैसे हम कुछ केस लेके आए हैं, इनका हम डायरेक्ट आपको बता रहे हैं, ध्यान में रखिएगा। देखिए bicoid, bicoid क्या होता है? bicoid किसके लिए होता है? हेड थोरेक्स डेवलपमेंट होता है। जब bicoid म्यूटेंट हो जाएगा तो क्या होगा? जब bicoid म्यूटेंट हो जाएगा तो ना ही हेड डेवलप होगा ना ही थोरेक्स डेवलप होगा, सीधी सी बात। इसी तरह Exuperantia, Exuperantia क्या हुआ? Exuperantia अभी हम डिस्कस किए थे, जब ये म्यूटेंट हो जाएगा तो जो एंटीरियर हेड था स्ट्रक्चर वो क्या करेगा, डिलीट कर जाएगा, क्योंकि एंटीरियर रीजन में bicoid hunchback का कंसंट्रेशन जो है वो वहाँ स्टेब्लिश नहीं रह पाएगा। इसी तरह swallow, यदि swallow क्या हुआ, swallow मेंटेन हो जाएगा तो उस केस में भी यही हो जाएगा, एंटीरियर हेड स्ट्रक्चर डिलीटेड हो जाएगा, क्योंकि swallow जो है Exuperantia को सपोर्ट करता है। जब सपोर्ट नहीं करेगा तो Exuperantia अपना जो है रोल प्ले नहीं कर पाएगा, ताकि bicoid और hunchback को एंटीरियर साइड मेंटेन करके रखा जाए। इसी तरह nanos क्या होता है, nanos क्या पोस्टीरियर साइड में होता है। अगर nanos में म्यूटेंट हो गया तो एब्डोमेन नहीं आएगा, क्योंकि ये एब्डोमेन लेके आता है। इसी तरह tudor, oscar और tudor दो बताया था, यदि tudor जो है म्यूटेंट हो गया तो वहाँ भी आपको एब्डोमेन नहीं देखने को मिलेगा और पोल सेल्स भी डेवलप नहीं होंगी। और oscar जो था वो उसमें भी यदि म्यूटेंट हो जाता है तो आपको उस केस में no abdomen no pole cells. तो ये सब आप याद रखिए, इसको विजुअलाइज करिए, इन चीज़ों को आप विजुअलाइज करिए ध्यान से, कोई याद करने वाली चीज़ें नहीं है। आप जो है विजुअलाइज कर लेंगे तो ये सब चीज़ें जो है आपको आसानी से जो है याद रहेंगी। जैसे bicoid आप प्रैक्टिकली इसको जो है विजुअलाइज करिए, सारी चीज़ें आपको रिटर्न हो जाएगी, बहुत ज़्यादा कोई टफ नहीं है। अब देखिए, अब जैसे कुछ केस हम डिस्कस करें, समझिए यह क्या है कि नॉर्मल डेवलपमेंट। नॉर्मल डेवलपमेंट मतलब इसको वाइल्ड फॉर एग्जाम में देखिए, एग्जाम में यदि नॉर्मल डेवलपमेंट लिखे या वाइल्ड टाइप लिखे, दोनों का एक ही मतलब होता है, एक ही सेंस होता है। वाइल्ड टाइप मतलब सब कुछ नॉर्मल समझिए, सब कुछ नेचुरल फॉर्म में फॉर्म में जो है डेवलप हो रहा है। देखिए ये क्या हुआ, इंटीरियर पोर्शन है, क्योंकि यहाँ जो है ये माइक्रोपाइल दिख रहा है इसका, और ये ऑब्वियसली पोस्टीरियर पोर्शन होगा। तो इधर देखिए bicoid मैसेंजर आर एन ए दिख रहा है। अब इसका जो डेवलपमेंट हो रहा है, जब डेवलपमेंट हुआ क्या सबसे पहले क्या डेवलप हुआ, एक्रान, एक्रान के बाद हेड डेवलपमेंट हुआ, फिर इसके बाद थोरेक्स का डेवलपमेंट हुआ, then आपको एब्डोमेन डेवलप हुआ, then telson. Head से टेल की तरफ जो है वाइल्ड टाइप फिनोटाइप का कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है, एक्रान, हेड, टेल्सन, एब्डोमेन और टेल। अब देखिए, अब एक्सपेरिमेंट पाइए, इसमें हो क्या रहा है, development of bicoid deficient mutant, मतलब bicoid जो था वो डिफिशियंट हो गया, मतलब जो एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है वहां आपको bicoid जो है म्यूटेंट हो गया, मतलब bicoid नहीं है। तो हम क्या बताए स्टार्टिंग में, कोई भी प्रोटीन जो है म्यूटेंट होती है तो उसका पहले आप नॉर्मल रोल पर जाइए। bicoid का नॉर्मल रोल क्या है, वो जो एक्रान हेड थोरेक्स को लेके आता था, तो क्या एक्रान, समझिए क्या एक्रान आएगा, हेड आएगा, टेल्सन आएगा? नहीं, क्योंकि एक्रान, हेड और टेल्सन इन तीनों के लिए जो है bicoid ही रिस्पॉन्सिबल होता है।
bicoid ही रिस्पॉन्सिबल होता है, bicoid ही रिस्पॉन्सिबल होता है। जब इन तीनों प्रोटीन में जो है bicoid डिफिशियंट हो जाएगा तो ये तीनों जो है वो डेवलप नहीं होंगे, तो यही कहने का मतलब था। अब देखिए अब कुछ एक्सपेरिमेंट और समझिए, जैसे एक्सपेरिमेंट है कुछ, ऐड bicoid मैसेंजर टू जो एम्ब्रियो, हम कुछ जो है नॉर्मल एम्ब्रियो वहाँ जो है हम bicoid मैसेंजर आर एन ए को इंट्रोड्यूस करेंगे। देखिए पहला केस में क्या है समझिए, ये सब बहुत सिंपल है, आप माइंड में रखिए, आप जो है एग्जाम में सारे क्वेश्चन सॉल्व कर ले जाएंगे। पहले क्या किए, जो bicoid है यहाँ, ये पहले समझिए, पहले एम्ब्रियो क्या है, एम्ब्रियो bicoid म्यूटेंट है। अब कर क्या रहे हैं, add to anterior end of mutant, इसके एंटीरियर साइड में bicoid को इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं। देखिए पहले क्या था, bicoid म्यूटेंट है और फिर क्या किया, bicoid को हम एंटीरियर साइड जो है इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं। तो ऑब्वियसली जब bicoid म्यूटेंट है, जब आप एंटर कर दे रहे हैं तो वहाँ क्या होगा, आपको नॉर्मल डेवलपमेंट होगा, acron acron head telson abdomen और जो है टेल पोर्शन जो है इसका सब कुछ आ जाएगा यहाँ। अब देखिए सेकेंड में क्या, सेकेंड सेकेंड वाला भी bicoid म्यूटेंट है, बट bicoid म्यूटेंट यहाँ मिडिल पोर्शन में क्या कर रहे हैं, मिडिल पोर्शन में जो bicoid को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो मिडिल में जब करेंगे तो bicoid जो मिडिल में हेड लेके चला आएगा, एकदम बीच में हेड डेवलपमेंट होगा, उसके लेफ्ट साइड थोरेक्स डेवलपमेंट हुआ, थोरेक्स then abdomen और टेल्सन जो दोनों साइड डेवलपमेंट होगा। मतलब Drosophila के मिडिल साइड में आपको हेड देखने को मिलेगा जब जहां मिडिल में हम इंजेक्ट करेंगे। और थर्ड में क्या, थर्ड जो है ये वाइल्ड टाइप है। देखिए थर्ड क्या वाइल्ड टाइप है, यहाँ आपको पोस्टीरियर साइड में हम bicoid को एंटर कर रहे हैं। देखिए क्योंकि यहाँ हम इंटीरियर के बारे में नहीं बोल रहा, जहाँ क्वेश्चन में कुछ नहीं बोल रहा समझिए वहाँ सब कुछ नॉर्मल, अपने मन से दिमाग मत लगाइएगा। यहाँ वाइल्ड टाइप है मतलब यहाँ नॉर्मल है, पोस्टीरियर पोर्शन में इंट्रोड्यूस कर रहा है bicoid को, तो इंटीरियर नॉर्मल, इंटीरियर अपना नॉर्मल डेवलपमेंट आएगा। एक्रॉन हेड थोरेक्स एब्डोमेन लेके आया, जब पोस्टीरियर पोर्शन में bicoid के एंटर कर दिया तो अब पोस्टीरियर से भी देखिए शुरू कर देगा, सबसे पीछे पोस्टीरियर में एक्रॉन बना देगा, फिर हेड बना देगा, फिर थोरेक्स बना देगा। मतलब यहाँ आपको टू हेड वाला Drosophila मिल जाएगा यदि पोस्टीरियर साइड में हम जो है वो bicoid को इंटर कर दें। तो यह कुछ एक्सपेरिमेंट है जो अभी एग्जाम में सारे करंट एग्जाम में पूछे जाते हैं कंटिन्यू, आप ध्यान में रखिएगा सब। अब देखिए अब अब बात करते हैं terminal genes के। कुछ जो terminal genes होते हैं, टर्मिनल मतलब कहने का मतलब एंटीरियर मोस्ट और पोस्टीरियर मोस्ट रीजन पर पाए जाते हैं। देखिए terminal genes का काम क्या है, terminal genes रिस्पांसिबल होते हैं किसके लिए, development of anterior most, development of anterior most और डेवलपमेंट ऑफ पोस्टीरियर मोस्ट। यह क्या होते हैं, एंटीरियर मोस्ट और पोस्टीरियर मोस्ट रीजन को डेवलप करवाने में जो है रिस्पांसिबल होते हैं। जैसे देखिए इसमें क्या होता है, एक torso torso लाइक जो होता है, क्या कहते हैं tarso, which is R T K like receptor has ubiquitous presence all along the follicle cells. देखिए पहले फिगर पाइए, देखिए यहाँ क्या, देखिए जैसे ये तो नॉर्मल है, हम बताए जैसे ये नर्स सेल है, नर्स सेल से जो है कुछ प्रोटीन जो bicoid, hunchback, ये सब प्रोटीन जो oocytes को डिलीवर की जाती हैं। और देखिए जैसे जब डेवलपमेंट हो रहा है तो इसका ये इंटीरियर साइड बनेगा और ये पोस्टीरियर साइड बनेगा। तो यहाँ देखिए torso लाइक प्रोटीन होती हैं, वो प्रोटीन कहाँ होती है, इंटीरियर साइड और पोस्टीरियर साइड। तो वो प्रोटीन करती क्या है, देखिए जो torso लाइक प्रोटीन होती है वो torso के माध्यम से एक kinase cas MAP kinase cascade development करती हैं, उसका जनरेट होता। उसके माध्यम से क्या होता, torso सिग्नल डेवलपमेंट होता। यह torso सिग्नल जो इंटीरियर मोस्ट और पोस्टीरियर मोस्ट पर डेवलपमेंट होता है, मतलब इंटीरियर मोस्ट सबसे पोस्टीरियर मोस्ट पर डेवलप होगा। तो यह क्या करता है, जब torso सिग्नल आता है तो क्या करता है, यहाँ दो प्रोटीन होती हैं, समझिए। जब ये torso सिग्नल आएगा तो अब आइए रिटन स्टेटमेंट है, देखिए ये आर्टिकल लाइक रिसेप्टर होता है, इसका जो presence ubiquitous presence all along the follicle cells होता है, but torso only activates at the anterior and posterior most region and inhibit Groucho protein. लेकिन torso का एक्टिवेशन सिर्फ एंटीरियर मोस्ट या पोस्टीरियर मोस्ट पे ही होता है। जब एंटीरियर मोस्ट पोस्टीरियर मोस्ट पे होगा तो ये क्या करता है, ग्राउचो प्रोटीन होती है उसको इनहिबिट कर देगा। देखिए ग्राउचो, देखिए बीच में ग्राउचो कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा, पोस्टीरियर साइड सबसे कम और एंटीरियर साइड भी सबसे कम है। तो यही जो torso सिग्नल आया, यही torso सिग्नल जो है इनहिबिट कर देता है, पोस्टीरियर साइड जो ग्राउचो कंसंट्रेशन कम हो जाए, इंटीरियर साइड कम हो जाए। अब देखिए होता क्या, और torso promotes the acron at the anterior region and telson at the posterior region. और यही जो होता है torso, इसी torso के कारण जो होता है एंटीरियर मोस्ट और पोस्टीरियर मोस्ट जो है रीजन का डेवलपमेंट होता है। तो यहाँ आप ध्यान में रखिएगा, ग्राउचो प्रोटीन यदि एग्जाम है, ग्राउचो प्रोटीन का कंसंट्रेशन इंटीरियर पोस्टीरियर साइड पर कम क्यों होता है, तो वो torso लाइक प्रोटीन का जो एक सिग्नल आता है उसके कारण जो होता है वो इनहिबिट कर दिया जाता है ग्राउचो का। अब देखिए, अब यदि केस की हम बात करें, देखिए जैसे केस मतलब क्वेश्चन है, if there is a gain in function mutation in torso, यदि torso में गेन फंक्शन म्यूटेशन गेन कर जाए, मतलब इसका इसका जो नॉर्मल फंक्शन है ये जो है काफ़ी बढ़ जाए, तो उस केस में क्या होगा। देखिए उस केस में क्या होगा, the anterior half has acron expression while the entire posterior has the telson expression. इस केस में क्या होगा, जब होगा देखिए जैसे जो इम्ब्रियो इम्ब्रियो के आधे रीजन में क्या होगा, एक्रान डेवलप कर जाएगा, एक्रान डेवलप कर जाएगा और आधे रीजन में क्या कर देगा, ये टेल्सन डेवलपमेंट करवा देगा, यदि torso में गेन ऑफ फंक्शन म्यूटेशन होता है तो, क्योंकि जो है ये एंटीरियर मोस्ट और पोस्टीरियर मोस्ट को लेके आता है ग्राउ torso प्रोटीन।
अब देखिए, अब हम बात करते हैं सेगमेंटेशन जीन की। समझिए कुछ सेगमेंटेशन जीन, अब सेगमेंटेशन जीन की ज़रूरत आखिर क्यों पड़ गई Drosophila. देखिए होता क्या है, transition from specification to determination in Drosophila is mediated by segmentation genes that divide the early embryo into a repeating series of segmentation primordia along the anterior posterior axis। समझिए, जैसे अभी तो हम बता दिए, देखिए अभी हम क्या बताया आपको, एक क्रॉन बन रहा है, एक क्रॉन बना, टेल्सन बना, नहीं एक क्रॉन, हेड बना, थोरेक्स, एब्डोमेन और जो टेल्सन बन रहा है। तो आखिर इनका देखिए, इनका ये जो पार्ट हम बता रहे हैं बार बार, ऐसा क्यों होता है? आखिर आपको ये लग रहा है कि नहीं हेड आखिर इतने ही स्पेस में क्यों डेवलप हो रहा है, एक क्रॉन इतने ही स्पेस में, आखिर कुछ तो होगा जो इनका जो बाउंड्री या क्राइटेरिया निर्धारित कर रहा है, स्पेसिफाई कर रहा है कि नहीं भाई एब्डोमेन को डेवलपमेंट इसी जगह होना और इतना ही स्पेस में डेवलप होना। तो इसके लिए जो होता है सेगमेंटेशन जीन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। आप समझिए उनके बारे में। और सेगमेंटेशन जीन का यदि कभी आपको ओरिजिनली पूछा जाए, were originally defined by zygotes mutation that disrupt the body plan. यदि सेगमेंटेशन जीन में कोई भी म्यूटेशन हुआ, समझिए सारा बॉडी प्लान जो है आपका जो Drosophila में डेवलपमेंट हो जाएगा वो जो है डेवलपमेंट नहीं हो जाएगा, वो डिसरप्ट हो जाएगा। अब देखिए, अब सेगमेंटेशन जीन की हम बात करते हैं। Drosophila में थ्री डिफरेंट टाइप के सेगमेंटेशन जीन होते हैं, gap genes, pair rule genes, segment polarity genes. तो देखिए हम एक एक के बारे में करके एक एक के बारे में डिस्कस करते जाएंगे, आप ध्यान समझते जाइए, कुछ नहीं सब कुछ समझ में आ जाएगा, सारी चीज़ों को बस विजुअलाइज करिए। तो हम स्टार्ट करते हैं gap जीन से। समझिए कहाँ शुरू करते हैं, gap जीन से। gap genes क्या होता है, देखिए the gap genes are activated are repressed by the maternal effect genes and are expressed in one or two broad domains along the anterior posterior axis. ये जो gap genes होते हैं, gap genes किसके द्वारा एक्टिवेट या रिप्रेस किए जाते हैं, ये मैटरनल जीन के द्वारा किए जाते हैं। जो मैटरनल इफेक्ट जीन होता है वही gap जीन को जो कंट्रोल करता है। इसके अलावा क्या होता है, relative concentration material maternal gene responsible for activation suppression of gap gene. ये जो मैटे ये जो मैटरनल जीन होते हैं, मैटरनल जीन का कंसंट्रेशन जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है कि gap जीन का जो है, जो gap जीन है इनका जो एक्टिवेशन होगा एक्टिवेशन होगा या इनका जो है आपको सप्रेशन होगा, तो इसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अब gap genes के भी डिफरेंट टाइप है, देखिए यह सब gap जीन है, इनको आपको याद करना पड़ेगा। जैसे क्रूपेल हुआ, निर्प्स हुआ, hunchback है, जिएंट है, टेलेस है, हकीबेन, बटन हेड, एम्प्टी स्पाइरेकल्स और आर्थोडेंटिकल्स है। इन सबको याद रखिएगा, इनको याद करना पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में पूछता है कभी कभी, हम बताएंगे लास्ट में किस वे में पूछता है। तो यह कुछ जो gap genes है, अभी हम इन सब के बारे में जो डिस्कस कर रहे हैं। देखिए जैसे मैटरनल जीन, देखिए मैटरनल जीन क्या करता है, मैटरनल जीन क्या करेगा, जैसे जो बाय जो bicoid और hunchback क्या करेगा, जब bicoid और hunchback का कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होगा तो वो क्या करेगा, वो empty spiracle, button head, orthodenticle को क्या करता है, ये एक्टिवेट करता है। और ये तीनों जीन क्या करते हैं, responsible for the development of head, head के डेवलपमेंट के लिए रिस्पांसिबल होते हैं। जैसे हम शुरू से बताते आ रहे हैं bicoid hunchback जो हेड को डेवलपमेंट करवाता है। तो अब उनके बाद भी कुछ जीन है, जिन पर्टिकुलर जीन को bicoid एक्टिवेट करता है, जैसे bicoid hunchback तो मैटरनल जीन हुए। अब क्या करता है, ये gap genes को एक्टिवेट करते हैं, उसमें क्या empty spiracle, button head, orthodenticle को एक्टिवेट करते हैं। तो ये तीनों जीन जो है वो हेड को लेके आते हैं। इसी तरह देखिए, यदि इंटीरियर पोर्शन जो hunchback, यदि hunchback का कंसंट्रेशन कम हो गया वो क्या करेगा, क्रूपेल को एक्टिवेट करेगा। क्रूपेल जो है वो थोरेक्स रीजन लेके आता है। मतलब समझ रहे हैं, ये तो हेड लेके आए, हेड के बाद थोरेक्स का डेवलपमेंट होता है ना, जहां आपको जैसे ही hunchback का कंसंट्रेशन कम हुआ वो क्या करेगा, फिर क्रूपेल एक्टिवेट होगा और क्रूपेल जो है थोरेक्स लेके आता। देखिए सब कैसे लेके आते हैं समझिए। और जहां nanos का कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होता है, nanos क्या था, कहाँ पाया जाता है, ये पोस्टीरियर साइड में पाया जाता है, पोस्टीरियर साइड में। तो पोस्टीरियर साइड में क्या क्या डेवलपमेंट होता है, पोस्टीरियर साइड में आपको टेल और एब्डोमेन डेवलप होता है। तो nanos डायरेक्ट डेवलपमेंट नहीं करवाता है, nanos क्या करेगा, पहले जीएंट और नृप जो जो दिन दो जो है gap जीन होते हैं उनको एक्टिवेट करेगा। वो दोनों जीन रिस्पांसिबल होते हैं टेल डेवलपमेंट के लिए और एब्डोमेन डेवलपमेंट के लिए। और एंटीरियर टू पोस्टीरियर पोर्शन हम देखें तो आपको क्रूपेल, नृप्स और जीएंट का कुछ इस तरह मिलता है। जैसे देखिए पोस्टीरियर में जैसे हम टेल बताए, टेल के लिए कौन सा जीन रिस्पांसिबल है, जीएंट रिस्पांसिबल है। तो जीएंट रिस्पांसिबल है। और नृप किसके लिए होता है, नृप हम क्या बताएं, नृप हम किसके लिए बताएं आपको, नृप कहाँ गया, हाँ एब्डोमेन के। देखिए जैसे जीएंट क्या हुआ, ये टेल लेके आ रहा है, देखिए समझिए टेल लेके आ रहा है, नृप क्या कर रहा है, एब्डोमेन लेके आ रहा, और क्रूपेल क्या कर रहा, थोरेक्स से लेके आ रहा, थोरेक्स। देखिए अब होता क्या है यहाँ, जैसे जीएंट क्या करता है, जीएंट टेल को लेके आ रहा था, टेल क्या करेगा, जो जीएंट होता है वो नृप का एक्सप्रेशन टेल की साइड ना चलाए तो वो क्या करता है, नृप को इनहिबिट कर देता है। नृप को इसलिए इनहिबिट करता है कि भाई नृप तुम जहाँ हो उसी जगह रहो और तुम अपना काम करो, मतलब तुम एब्डोमेन का डेवलपमेंट करवाओ, हमारे स्पेस में तुम मत आओ, इसलिए जीएंट इनहिबिट कर देता है। और सेम रोल नृप प्ले करता है किसके साथ, क्रूपेल के साथ, कि क्रूपेल भाई तुम अपना जो है थोरेक्स जो है डेवलपमेंट करवाओ, हमारे रीजन में मत आओ, हम अपने रीजन में जो है एब्डोमेन डेवलपमेंट करवाएंगे। तो इसी तरह एक दूसरे के जो इनहिबिटर होते हैं जीन। अब देखिए, अब यहाँ ये देखिए, यहाँ आपको बेटर वे में समझ में आएगा। देखिए this is the anterior portion and this is the posterior portion. आप देख रहे हैं जैसे क्या हम बताए थे, जो हेड रीजन में जो होता है, जो bicoid किसको एक्टिवेट किया था, button head, empty spiracle, orthodenticle. तो क्या किया है, जो button head button head, empty spiracle और आर्थोडेंटिकल होते हैं, ये तीनों जीन मिला के हेड को लेके आते हैं।
अब इनके बाद हेड आ गया। अब देखिए थोरेक्स के लिए कौन सा जीन रिस्पॉन्सिबल होता है, वो होता है क्रूपेल। तो इसी पर्टिकुलर थोरेक्स रीजन इसीलिए यहाँ बनता क्योंकि इस पर्टिकुलर रीजन में ही सिर्फ क्रूपेल जो एक्टिवेट होता है, यहाँ कोई और जीन नहीं आएगा। और नृप क्या करता है, नृप जो एब्डोमेन को लेके आता है, तो उसका भी एक पर्टिकुलर एरिया होता है जहाँ वो एब्डोमेन को डेवलपमेंट करवाएगा। और इसके बाद लास्ट में क्या होता है, पोस्टीरियर साइड आपको जीएंड का एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा। जीएंड क्या करता है, वो टेल को लेके आता है। तो यह कुछ जो है gap genes हैं जिनका देखिए अभी और कॉम्प्लेक्स होगा, तो यहाँ आप एक एक करके क्लियर करते जाइए। आप सिंपली चीज़ों को विजुअलाइज करिए, एक दूसरे से जो कोरिलेट करिए, आपको सारी चीज़ें जो क्लियर हो जाएंगी। और देखिए हम बताए थे ना जो जीएंट होता है, जीएंट किसका इनहिबिट, किसको इनहिबिट करता है, क्रूपेल को। क्रूपेल के इसीलिए इनहिबिट करता है, क्रूपेल कहीं इसके जीएंट के प्लेस में ना ना आ जाए और नृप जो है ये नृप नृप ना आ जाए जीएंट के प्लेस में। और नृप जो होता है वो क्रूपेल को इनहिबिट करता है, क्रूपेल कहीं जो नृप के रीजन में ना आ जाए, एब्डोमेन रीजन में, इसलिए क्रूपेल इनहिबिट करता है। क्रूपेल अपने थोरेक्स रीजन में रह के जो थोरेक्स का डेवलपमेंट करवाता है। और button head, empty spiracle, orthodenticle जो है वो जो हेड हेड रीजन को लेके आते हैं। अब देखिए this is the total about the Drosophila part two. तो इसमें जो हम Drosophila पार्ट टू का जितना हम डिस्कस कर दिए, इसमें gap genes के बारे में बता दिए हैं। gap genes के बाद दो और जीन हैं, उनके बारे में जो हम थर्ड क्लास में डिस्कस करेंगे। आपको कुछ दिनों में जो है इसका पार्ट थ्री जो है लास्ट पार्ट होगा, उसमें हम बना बता देंगे। तो आप इतना जो है पहले रिवाइज कर लीजिए। इसके पहले पार्ट वन जरूर देखिएगा, पार्ट वन देखेंगे तभी पार्ट टू समझ में आएगा और पार्ट टू देखेंगे तभी पार्ट थ्री समझ में आएगा। तो आप इतना देख लीजिए। और सी एस I R में कैसे क्वेश्चन आ रहा है, इन्हीं पार्ट से आ रहा है। कल जो लास्ट क्लास में पार्ट थ्री में हम सारा डिस्कस करेंगे, gap genes rule, pair gap genes, pair rule genes और सेगमेंट पोलरिटी जीन्स। तो दो और जीन बचा है जिसके बारे में जो है नेक्स्ट क्लास पार्ट थ्री में डिस्कस करेंगे। आप यहाँ तक क्लियर करिए, फिर जो है कुछ दिनों में जो वो भी वीडियो आ जाएगी। So thank you for watching this video.